कि यहां उसम जो सो खना चिए लिए मैंद्धियन कल्चरल्स को कुछ में लेको यहां बेंगा मै Kosley जब यहां आया तो उसने इस देश का सर्वे करा है और सर्वे करा के उसमें रिपोर्ट या आई रिपोर्ट आई कि हिंदुस्तान का जो कल्चरल सिस्टम है वो यहां के गुरुकुलों पर टिका हुआ है इस देश में स्कूल चलते थे जिनको गुरुकुल कहा जाता और सारे देश में स्कूलिंग सिस्टम कैसा था 1835 में यह जो सर्वे हुआ उसी की रिपोर्ट में आपको कोट कर रहा हूँ अंग्रेजों ने और अंग्रेजों के कई 1500-1600 आफिसर्स लगे मैकॉले के आदेश पर कि आपको यह सर्वे करना है कि हिंदुस्तान की संस्कृती किस पर टिकी हुई है तो उस सर्वे से निकला कि यहां की पूरी की पूरी संस्कृती स्कूलों पर टिकी हुई है गुरुकूलों पर टिकी हुई है आश्रम पद्धिती से स्कूल चलते है तो स्कूलों में क्या-क्या पढ़ाते है तो जो सर्वे है उस सर्वे की रिपोर्ट में एक ही हिरसा में आपको दे रहा हो तो आपको पता चले की ये देश कैसा रहा होगा मद्राब Presidency में अंग्रेजों के सर्वे की रिपोर्ट बताती है 1835 में डेलड लाक कालेज है पूरी Presidency और मैंने उस जवाने के अंग्रेजों के लेंड रिवेन्यू के रिकॉर्ड निकल वाये हैं इंडिया ओफिस लाइबरेरी से उनको इसलिए निकल वाया कि ये पता करूं कि 1835-1440 में मद्रास में गाउं कितने हैं कुल नंबर ओफ विलेज़ कितना तो टोटल गाउं हैं एक लाख सत्तावन हजार और कॉलेज़ कितने हैं देड़ लाख एक लाख पचात हजार कॉलेज हैं मने और ओने अवरेज हर गाउं में एक कॉलेज है और उस college को अंग्रेज क्या कह रहे हैं अपनी terminology में, उसी terminology को मैं दे रहा हूँ, higher learning institutes, माने उच्छ तिक्षा के college हैं, कोई छोटे school नहीं है, इस्कूलों के बारे में तो वो कह रहे हैं कि हर गाओं में दो तीन हैं, लेकिन यह जो डेड़ लाख हैं, यह colleges हैं, और इन डेड़ लाख college हों में पढ़ाया क्या जाता है, अंग्रेजों का वोई survey बता रहा है, कि इन में से 1500 colleges तो surgery के colleges हैं, जहां MS की degree मिलती है, अब उसको MS नहीं कहते होंगे, MS अंग्रेजी का शब्द है, संस्कृत में बड़ी भारी degree है, सरजरी की सिक्षा देने वाले देड़ हजार colleges हैं, मदरास presidency में, सारे देश की बात नहीं चल रहे हैं, वन थर्ड हिंदुस्तान की बात चल रहे हैं, और वो surgery में पढ़कर निकलने वाले लोग कौन हैं, यह भी बड़ा मज़ेदा, तो मदरास presidency में एक जाती है, जिस जाती को आप इस देश में नाई कहते हैं, जो बाल बनाते हैं, एक्चुली वो 1500 colleges में पढ़ने वाले जितने सरजन हैं, वो सब नाई हैं जाते हैं, तो कभी-कभी इस देश में एक गलत फैमी हो गई है हमको, अंग्रेजों की वज़े से, कि शूद्रों को तो पढ़ने ही नहीं कि शूद्रों पे तो ब्रामणों ने इतने अत्याचार किये कि वो पढ़ी नहीं पाएं, अगर नाई सरजन हैं इस देश में, तो यह कैसे असम संभग है कि शूद्रों को हमने पढ़ने नहीं हैं, और उस college में पढ़ने वाले students का जो percentage है, classification की आए अंग्रे जोन है, ब्रा में पढ़ने वाले करीब 70% लोग शूद्र हैं, और 30% में ब्रामण भी है, छत्रियवी है, वैश भी है, टोटल 30% में ब्रामण छत्रियवैश और 70% में सिर्फ शूद्र, और उसी report में एक दूसरी बात है, कि हिंदोस्तान में जो शूद्र है, इनके हाथ में सबसे बड़ ये मेरी report, technology उनके हाथ में है, और technology का transfer भी सबसे जादा यही जाती है, जो कर रही है, तो मदरास में और मदरास के आसपास के अलाके में आज भी आप जाईए, एक जाती है वहाँ पर, जिनको पैरियार कहते है, पैरियार जाती आज के समय में बहुत नीची जाती मानी जात है, मदरास में, साउथ में, पूरे साउथ में, लेकिन 1835 में ये पैरियार जाती की हैसियत क्या है, उस सर्वे के आधार पर, तो जो colleges हैं वहाँ पर architect के, building design के, building design के college'ों की संख्यार करीब 2200-2300 के आद पास है, पूरे मदरास प्रेसिदेंट के, तो architect के जितने colleges हैं, उन के जो सबसे महतुपून आचारे हैं, वो सब पैरियार हैं, और उनके हाँ पढ़ने वाले जितने बड़े-बड़े लोग हैं, बड़े-बड़े architect हैं, वो सब पैरियार हैं, जाती से, दक्षन भारत में, जितने मंदिर आपने देखें, मीनाक्षिपुरम का हो, मदुरही क की जड़ा हो वग्यरा वग्यरा-पारत में मंदिरों की बड़ी भारी परमपरा, शायद वैसे मंदिर उत्तर भारत नें रिखाई देते, कंस्ट्रक्शन के हिसाब से, चाहिए मनदिरों की डिजाइन के हिसाब से और ऐसे अदबुत-अदबुत-मंदिर मैं ने देखे हैं तो ये जो डिजाइन बनाने वाली जाती है ये है पैरियार और पैरियार जातीयों का सबसे बड़ा काम रहा है दक्षन भारत में मंदिरों को बनाने का तो मंदर बनाने वाली लिए जाती है जो पूरे दक्षन भारत में सबसे मजबूत मानी जाती है ये उनकी रिपोर्ट है अंग्रेजों की बाद में क्या हुआ है उसी पेरियार जाती को 1890 के बाद बर्बाद कर दिया अंग्रेजों ने कैसे बर्बाद किया है एक अंग्रेज ऑफीसर है जिसका नाम है ए-o-yum जिसने बाद में कॉंग्रेस बनाई है ये मदराज का कलेकर रहा तो मदराज के कलेकर की हैसियत से इस आदमी ने एक नोटिफिकेशन किया कानून बना दिया क्या कानून बना दिया उस नोटिफिकेशन के पहले दर्फषन भारत के जितने मंदिर है वो पैरियार लोग बनाते हैं A.O.U.M. ने नोटिफिकेशन किया कि आज के बाद पैरियार मंदिर नहीं बनाएंगे और अगर बनाएंगे तो वो कानूनी अपराद होगा कानून बना दिया हुआ कानून बना के उस जाती को मंदर बनाने से रोख दिया हुआ तो नतीजा क्या हुआ 50-70 साल के बाद ये जाती धीरे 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 खतम होती गई और आज बिलकुल किनारे पर पड़ी है अंग्रेज ओने ऐसे सोड़ा है भारतिय समाज को सुसाइटी है Indian सुसाइटी भारतिय संस्कृती के जो सबसे बड़ी विशेशता है कि पूरी की पूरी सुसाइटी इंटरडिपेंडेंडेंट सुसाइटी रही है इसको अंग्रेज इस्सिमाल करते है मैं भी उसको मुहावरे में कहता हूँ face to face community है face to face community मैंने हर community के पास کچھ وिशेश किसम का हुनर है, दूसरे के पास अपना हुनर है, दोनों का हुनर एक दूसरे के काम में आ रहा है जैसे कोई है जो जूता बना सकता है, मुझे जूता पहनना है तो उसका बनाया हुआ जूता मैं खरीद रहा हूँ, बदले में उसको मैं अनाज दे रहा हूँ, गेहू दे रहा हूँ, चावल दे रहा हूँ मेरे गाओं में धोबी है उसको कपड़ा धोने का हुनर है तो वो कपड़ा धोकर मुझे देरा उसके बदले में मैं उसको गेहूं उचावल मेरी दादी माँ उसको देती है मैं अभी भी गाओं में जाता हूं तो देखता हूं तो एक खास तरह की सुसाइटी है जिसके पास एक तरह का हुनर है, इसकिल है, सब लोगों के पास सारे तरह के हुनर नहीं होते हैं, तो उन हुनर वाली सुसाइटी को इस देश में शुद्र कहा गया, और अंग्रेजों ने उनकी हैसियत नीचे गिराई, क्योंकि मैकॉले जब यह कह रहा है कि इंडियन सुसाइटी को तोड़ना है, अगर अंग्रेजों के लिए गुलाम बनाना है, तो वो एक मुहावरा इस्तेमाल कर रहा है, वो कह रहा है कि कि किसी भी खेत में दूसरी फसल लगाने से पहले, उस खेत को खूप जम कर जोता जात और वो क्या कर रहा है, वो दो बातें कह रहा है जो मैं आज के समय में आप से शेयर करना है, वो कह रहा है कि भारती समाज की संस्कृती को बरबाद करने के लिए दो चीज़ें बहुत जरूरी हैं, जो मेरे समझ में आ गया है, पहली तो भारत की जो निया व्यवत्था है, इसको तो रहा है और भारत की सिख्षा व्यवस्था कितनी जबर जबस्थ है जिसका वो बरनन कर रहा है 1835 में इंग्लेंड में कोई जानता नहीं कि सर्जरी क्या होती 1835 की बात कर लो इंग्लेंड में सबसे पहले सर्जरी की पढ़ाई शुरू हुई है 1910-1911 में हिंदुस्तान में उससे हजारों साल पहले सर्जरी पढ़ाई जा रही है प्लास्टिक सर्जरी क्या होती है ये बात अंग्रेज जानते नहीं 1850-1860 हिंदुस्तान में प्लास्टिक सर्जरी उसके कई सो साल पहले से पढ़ाई जा रही है मेरे पास एक अंग्रेज पुलिस आफीसर का स्टेटमेंट है करनल कूट करनल कूट एक बड़ा आफीसर है जो हिंदुस्तान में लड़ने के लिए आया है और ये लड़ा है हैदर अली के साथ हैदर अली दक्षों भारत का एक बड़ा राजा है उससे कभी अंग्रेज जीत नहीं पाएं तो लडाई में करनल कूट हार जाता है और हैदर अली उसको मारता नहीं है उसकी नाक काट लेता और कहता है कि तुम जाओ इंग्लेंड में तब तुम बताना कि नाक कटवा के आए हो हिंदुस्तान में उससे में मुहावरा चलता है नाक कटवा दी माने बेज़दी हो गई तो हैदर अली कह रहा है कि तुमारी नाक काट के मैं ब्रिटेन बहजूगा ताकि ब्रिटेन के लोग जाने कि तुमारी बेज़दी होई करनल कूट की वो नाक काट लेता कटी हुई नाक लेकर करनल कूट वहां से भागता तो हैदर अली की सीमा के बाहर जब आता है तो एक गाओं में पहुंचता है उस गाओं में उसको एक भाई मिलता है वो कहता है कि ये काँ जा रहे हो तुमारी कटी हुई नाक लेकर तो कहता चोट लग गई है जूट बोलता क्योंकि कहेगा कि युद्ध में हार गया तो बेज़दी हो जाएगी तो कहता चोट लग गई है तो उसने का कि मेरे गाओं में एक वैद्ध है वो तुमारी ये नाक जोड़ सकता चलो उसके पाद तो कर्णल कूट ने जो मेमवार्स लिखे है उस पर थे वो किताब है उसमें उसने की लिखा है कि देड़ घंटे मेरा ऑपरेशन चला और उस देड़ घंटे के बाद उस वै अंडुस्तान में लोग देखो कितनी बड़ी सरजरी करते हैं तो वो आता है इंग्लेंड लंडन से यहां आता है और 6-7 साल यहां रहता है सरजरी सीख कर जाता है उसके बाद लंडन में सरजरी इंट्रड्यूस होती है हमको ठीक उल्डा बता रहे हैं कि जो कुछ लाए व तो इतना बड़ा एजुकेशन सिस्टम इस देश में चलता है तो उसके पीछे कुछ गहरी व्यवत्ताएं होगी अंग्रेज उसको खतम कर रहा है उसके लिए रॉबर्ट सॉडी मैं को ले कानून बना रहा है उस कानून का नाम है इंडियन एजुकेशन एक्ट तो इंडि कर दिया जाएगा तो गुर्कुलों को दान देने वाले जो लोग है वो सब इल्लीगल हो जाएंगे तो गुर्कुलों को दान नहीं मिलेगा और गुर्कुलों को दान नहीं मिलेगा तो गुर्कुल अपने आप ही बंद होने वाले है उसके बाद हम क्या करेंगे हम कॉन्व वाले लोगों पर अठ्वक शार होते हैं, उनको मारा जाता है, तीता जाता है, जेल में बंद किया जाता है, और कुछ साल के बाद पता चला धीरे धीरे गुरकुल बंद होने लगते हैं, फिर अंग्रेज होने सब सिर्प पहला कॉन्वेंट थिखूल खोला है तलकस्द्ग और उस कॉन्वेंट स्कूल में बच्चों को पढ़ाई के लिए एडमीशन करवाना है उसके लिए एक आदमी इस देश में खड़ा किया गया उसका नाम है राजा राम मोहन राई राजा राम मोहन राई इस देश में खड़े किये गए हैं अंग्रेजों की तरफ से ताकि अंग्रेजों का जो कॉन्वेंट स्कूल खुला है उसमें बच्चों को लाने की जिम्मेदारी उनके ऊपर है और राजा राम मोहन राई अंग्रेजों के बड़े भारी समर्थक ज़स्ती हैं इतिहास में इतना तो शायद आपने पढ़ाई होगा कि अंग्रेजी सिक्षा को हिंदुस्तान के गाउं गाउं में फैलाने का काम राजा राम मोहन राई ने किया उसके पहले राजा राम मोहन राई एस्ट इंडिया कंपनी में क्लर्क हैं और नौकरी करते हैं बाद में उनको नौकरी से छुटी दी जाती और कहा जाता है कि तुमको तुमरी तंका मिलेगी बस गाउं गाउं में कॉन्वेंट स्कूल खोल दो और बच्छों को उसमें लाने की तुमारी जिम्मदारी अब उस जमाने में कोई माँ बाप अपने बच्चों को कॉन्वेंट में भेजता नहीं क्यों नहीं भेजता सब को लगता है कि यह फल्टू का स्कूल है तो राजा राम मोहन राए गाउं गाउं जाते हैं एक गाउं का किस्ता में आपको सुनू तो सुनू तो आपको थोड़ा पता चले वर्दवान एक जगे है केलकटा के पास बंगान वर्दवान में गए है राजा राम मोहन राए और वहां के गाउं के लोगों की मीटिंग बुलाके कन्विंस कर रहे हैं कि आप अपने बच्चों को कॉन्वेंटि स्कूल में बेजिए तो एक गाउं का किसान उनसे पूछता है कि क्या मिलेगा वहां हमारे बच्चों को तो कहते हैं अंग्रेजी पढ़ाई जाएगी तो किसान पूछता उस अंग्रेजी से क्या होगा कि आपके बच्चे अंग्रेजों जैसे हो जाएंगे तो वो पूछ रहा कि फिर अंग्रेजों जैसे हो जाएंगे तो हमारा क्या फाइदा तो वो कुछ बता नहीं पा रहा है फिर एक तर्क वो दे रहे हैं कि आपके बच्षे टाई लगाएंगे, सूट बूर्ट पहनेंगे, तो गाओर आला पूछता है ये टाई क्या होती है, उसको मालूम नहीं की टाई क्या होती है, और सही ही बात है, इस गरभ देश में टाई लगाने का कुई मतलब नहीं, तो वो पूछ रहा है ताई क्या होती है तो वो कहता है कि एक कपड़ा होता है उसको गले के चारों तरफ बान दिया जाता है तो राजा रामोन राई से वो किसान पूछ रहा है कि इसका इस्तेवाल क्या है कब वो बता रहा है राजा रामोन राए कि ब्रिटेन में सर्दी बहुत पढ़ती है और इतनी घंडी पढ़ती है कि हर समय जुकाम रहता है लोगों को तो गले के नजदी के कपड़ा बांते हैं ताकि बार बार उससे नाथ पोच रहे तो वो किसान कहरा है कि मेरे देश में तो गर भी पढ़ती है फिर मेरे गाउं के बच्चों को तो जडूरत नहीं ताई लगाने के तो राजा रामवन राय विचारे निराश होके उस गाउं से वापस लोटते हैं और गाउं का कोई भी आदमी अपने बच्चे को कॉन्वेंट में भेजने को तैयार ले और इसी के सास्त एक दूसरी बात और बता हूँ आपको यहीं से जुड़ी हुई कि ये कॉन्वेंट स्कूल यॉरप में क्यों खुले हैं वहां क्यों चलाए गए कॉन्वेंट स्कूल यॉरप में एक बड़ी भारी परंपरा है हजारों साल पुराने वह परंपरा क्या है बच्चों को लावारिस छोड़ दिया जाता है अभी ये बंद हुई है पिछले 200 साल पहले उसके पहल परंपरा तो इंगलेंड की हिस्ट्री जब मैं पढ़ रहा था तो मुझे पता चला कि गरीवी इतनी है कि बच्चों को पालना मुश्किल तो बच्चों को छोड़ दे बच्चा पैदा हुआ चर्च के सामने छोड़ दिया या अनाथ आश्रम में छोड़ बच्चे को साथ रखने का रिवाज नहीं है इसलिए आप जानते हैं कि वहां 10-11 साल के बाद बच्चा कोई मम्मी पपा के साथ रहता नहीं है तब छोड़ के चलेगा और हजारों साल से तो बच्चपन में भी सार्थ रखने की परंपरा नहीं है अभी ये परंपरा थोड़ी बत लिए तो पपा का पता नहीं जो लावारे थी हमारे बच्चे क्यों जाते हैं यहां तो मम्मी भी है यहां तो पपा दी है और आज से 200 साल पहले कोई मम्मी पपा अपने बच्चे को कॉणवेंट में भेजने को तैयार नहीं है इतनी तर्क सुनने के बाद भी कि टाई लगाएगा त पहले से कॉनवेंट में अड्मिशन करा दो बच्चा पैदा नहीं हुआ उसके पहले रजिस्ट्रेशन करा दो भाई नहीं मिलेगी जगे मार्क देव सो साल में इस देश में इतनी चीज़ें बदल गई कि दिवर सो साल पहले कोई कॉनवेंट जाना नहीं चाहता है आज कॉनवेंट में लाइन लगी और कॉनवेंट भी कैसे कैसे है मैं अभी जाके आया एक जगे है वहाँ मैंने एक स्कूल पढ़ा उसका नाम है बजरंद वली कॉनवेंट स्कूल अब पुछिए बजरंद वली का कॉनवेंट स्कूल से क्या लेना देना लेकिन है तो गाओ गाओ में गली गली में वो कॉनवेंट स्कूल खुल गए है यह आज की देन नहीं है यह मैकॉले की देन और मैकॉले उनको ला रहा है बहुत सिस्ट्रमेटिक तरीके से फिर उनमे सिलेबस पढ़ाया जाएगा 1858 में पहली बार सिलेबस तैह हो रहा है कि ConventSchool में सबसे पहली सिख्षा Christianity की दी जाएगा तो Christianity की सिख्षा दी जा रही है उसी के हिसाब से कितावें बन रही है उसी के हिसाब से सिलेबस बन रहा है और जबरजस्ती इस देश में Convent School का सिस्टम आ रहा पहले 1807 में इन Convent School को Convent School नहीं कहते थे अंग्रेजी दस्तावेजों में इनका नाम है Free Schools तो Free Schools is equal to Convent School उस जमाने ले अर भी वो सब के सब Convent School हो गए क्यों Convent School खोले गए है यॉरप में बच्चों के माया नहीं है पिता नहीं है उनके भाई नहीं है बहन नहीं है किसी को मालूम नहीं है कि कौन किसका बच्चा है और किसी को मालूम नहीं कि उसकी मा पिता कौन है इसलिए लावार इस बच्चों को पालने के लिए Convent School बोले जाते हैं हमने क्यों खोलनी हैं इस देश में ये बात मैं मानता हूँ कि 1947 के पहले कॉन्वेंट स्कूल थे तो ठीक है अंग्रेज थे इस देश में उनकी चलती थी उनका कानून था उनकी सरकार थी जबर जस्ती वोई इस देश में ये सब चलाते थे तो ये मैंने एक दिन हिसाब लगाया कि 1947 के पहले जितने कॉन्वेंट स्कूल थे इस देश में आज़ादी के 50 साल के बाद तो 3 से 4 गुने जादा बढ़ गए और अंग्रेज इस देश में जो ला रहे हैं सिस्टम क्यो ला रहे हैं ताकि भारती ये संस्कृती का नाश किया जा और मैकॉले लिख रहा है एक चिट्थी जो उसके पिता को उसने लिखिया बड़ी मशूर चिट्थी है जिसका दिकर हिंदुस्तान के बहुत हिस्टोर आए कि इन कॉन्वेंट स्कूलों में जब हिंदुस्तानी बने लगेंगे तो ये सब भीर से हिंदुस्तानी होगा और ये ऐसे दिमाग से अंग्रेज पैदा होंगे कि इनको अपने देश के बारे में कुछ नहीं मालूम होगा इनको अपनी संस्कृती के बारे में कुछ नहीं मालूम होगा इनको अपनी परंपराओं के बारे में कुछ नहीं मालूम होगा इनको अपनी चीजों के बारे में कुछ नहीं मालूम होगा इनको अपने मुहावरे नहीं मालूम होगे इनको अपने क्लीशेज नहीं मालूम होगे ये सब के सब विलेशी हो जाएंगे और ऐसे बच्चे जब हिंदुस्तान में पैदा होने लगेंगे तो अंग्रेज चले जाएं भले ही इस देश को छोड़कर अंग्रेजियत नहीं जाएगी ये मेरकॉले लिख रहा है अपनी चट्टी को वही सच्चाई हमारे सामने हम देख रहे और हमने अब किस तर्क पर इन कॉन्वेंट इसकूलों को अपना लिया है अरे साथ अंग्रेजी तो इंटरनेशनल भाषा है और मैं दुनिया के हर उस व्यक्ति को चैलेंज करता हूँ जो ये कहता है कि अंग्रेजी इंटरनेशनल भाषा है दुनिया में इस समय दो सो से ज़्यादा देश है और मातर बारे देशों में अंग्रेजी चलती है तो कैसे अंग्रेजी इंटरनेशनल भाषा अंग्रेजी इंटरनेशनल भाषा तब मानी जाती जब दुनिया के 200 देशों में से 200 देशों में अंग्रेजी चलती और 50 देशों में मात्र भाषा चलती मैं मान लेता कि अंग्रेजी मात्र भाषा मात्र बारे देशों में अंग्रेजी चलती है अमरीका है, कनाडा है, ब्रिटेन है और थोड़ा सा लेटेन अमेरिका के देश है और वहार तो मैं मानता नहीं कि अंग्रेजी चलती है ज्यादा लेटिन चलती है अंग्रेजी की खिचड़ी बन गई है लेटिन के साथ एक दूसरा तर्क है किताब अंग्रेजी में बहुत शब्द है कुल गिल लीजिए अंग्रेजी के शब्दों की संख्या कोई भी बड़ी से बड़ी डिक्शनरी उठा लीजिए चेंबर ले आईए चाहे आक्सफोड ले आईए चाहे केंबरिज की डिक्शनरी ले आईए शब्दों को गिल लीजिए उसमें ओरीजिनल शब्द कितने है और दूसरी भाषाओं से लिए गए शब्द कितने है तो आपको पता चलेगा कि पूरी अंग्रेजी भाषा में उनके अपने ओरीजिनल वर्ड्स मात्र बारे हजार है अनली ट्वैल थाउजन और अकेले गुजराती में औरीजनल शब्दों की संख्या 40,000 है सिर्फ गुजराती है हिंदी की तो बात छोड़ देजा मराखी में औरीजनल शब्दों की संख्या 40,000 से 45,000 है हिंदी में अपने औरीजनल शब्दों की संख्या 70,000 से उपर है तो अंग्रेजी में शब्द है कहां के फिर अंग्रे जी के शब्द सब चोरी किये हुए शब्द है या तो फ्रेंच के है या तो लैटिन के है या तो ग्रीक भाषा के पुराने शब्द है या तो इधर ताउ थी सेशिया की कुछ लेंग्वजिस चली है उनके शब्द है अंग्रेजी के पार्थ अपना कोई शब्द ने और ये भाशा इतनी लाचार है इतनी पंगु है कि चाचा हो ताउ हो मामा हो फूफा हो सब अंकल चाची हो ताई हो भावी हो नानी हो सब आंटी उनके पास इसके अलावा शब्दी नहीं है जिस भाशा में अपने रिष्टेदारों को कहने के शब्द नहीं हो वो भाशा कैसे अच्छी भाशा मानी है और इसमें ऐसा घंचकर हो जाता है कभी-कभी इनलोज हैं अब पता नहीं उनकी तरफ के हैं कि हमारी तरफ के वो लड़की वालों की तरफ के हैं कि लड़के वालों की दोनों ही इनलोज हो जाते हैं हिंदुस्तान में तो परिवारों के जो रिष्टे हैं वो इतने माइक्रो लेवल पे डिफाइन किये जाते हैं कि भुआ की फूफा की मौसी की ताई की ये तो वो तो फलानी डिमा की इतने माइक्रो लेवल के रिष्टे हैं क्योंकि हमारे पास उसके शब्द हैं हम डिफाइन कर सकते हैं उनके पास शब्दी नहीं है डिफाइन करने कैसे हम मानें कि ये अंग्रेजी बहुत अच्छी भाशन है कभी कभी ये तरक देते हैं लोग कि साब अंग्रेजी नहीं होगी तो साइंस और टेक्नॉलजी की पढ़ाई नहीं हो सकती और मैं कहता हूँ कि बिना अंग्रेजी के ही साइन्स और टेकनोलोजी की पढ़ाई होती है और दुनिया में दो देश इसका उधारन है जापान और फ्रांस पूरे जापान में आप चले जाईए इंजिनिरिंग के जितने कॉलेज हैं मेडिकल साइन्स के जितने कॉलेज हैं सब में पढ़ाई जैपनीज में होती है कोई अंग्रेजी में नहीं पढ़ाई जापान के चार्टेड अकाउंटेंट्स जापान के मेनेजमेंट में काम करने वाले सारे स्टूडेंट जैपनीज में पढ़ाई तो साइंस और टेकनालोजी की पढ़ाई सिर्फ अंग्रेजी में होती है ये दुनिया का सबसे रद्धी तर्क है फ्रांस में चले जाए बच्पन से लेकर और उच्च सिक्षा तक सब फ्रेंच में पढ़ाया जाता है और फ्रांस में तो मैं रहा हूँ तो मैंने देखा है कि किसी आदमी को अंग्रेजी में बात करिये तो ऐसी नाक चढ़ा के यूँ कर लेता है कि आपने पता नहीं कितना बड़ा अफराज कर दिया और टूटी फूटी फ्रेंच में आप उससे दो शब्द कह दीजे मैसिय, मौस्वा, बस इतना खुश हो जाएगा कि आपने मेरी फ्रेंच तो बोली भले ही तूटी फूटी बोली और मैंने एक बार एक फ्रेंच साइंटिस्ट है जिनके साथ मैंने काम किया सौरबॉन में जब मैं यहां साइंटिस्ट था एक बार मैंने उनको पूछा कि आपने अपनी फ्रेंच किस भाशा में लिखी वो फ्रांस के सबसे बड़े साइंटिस्ट हैं इस समय और अभी दो साल पहले उनको नोबल प्राइज मिला मैं जब उनके साथ काम करता था तब उनका नाम था नोबल पैनल में लेकिन मिला नहीं था अभी दो साल पहले नोबल प्राइज मिल गया तो मैंने एक दिन उनसे पूछा कि आपने अपनी थीसिस किस भाशा में लिखी तो उनका स्वाव भी कि फ्रेंच में लिखी तो मैंने का आपको कभी किसी में टॉंट नहीं कता कि आपने अंग्रेजी में क्यों नहीं लिखा तो उनका मैं कोई पागला थी जिसको कहना हो कहता रहे मुझे लगता है जिस भाशा में मैं सबसे अच्छा काम कर सकता हूँ उसी भाशा में मैंने काम किया और तब उन्होंने मुझे एक बात कही जो मैंने मेरे जीवन में भी महसूस की उसने मुझे का राजीव जब भी कोई मौलिक काम तुमको करना हो तो तुम विदेशी भाशा में कर नहीं सकते ये बात तुम लिख लो किसी भी डाइडी मौलिक काम जब तुमको करना होगा तो तुम तुमारी मात्र भाषा में ही कर पाओगे किसी दूसरी भाषा में तुम कर नहीं सकते हाँ, नकल करनी हो किसी दूसरे की तो तुम मात्र भाषा छोड़कर दूसरी भाषा में कर सकते लेकिन कोई मौलिक काम तुमको करना हो तो तुम जो है कभी कर नहीं तरकोगे अंग्डेजी और मजाग में उन्होंने मुझसे कहा जो बात बिलकुल सच है उन्होंने कहा तुम ये बताओ के हिंदुस्तान में नोबल लॉरियट क्यों नहीं पैदा होते तुमारा देश जब गुलाम था तो दो नोबल लॉरियट पैदा हुए पहला नोबल लॉरियट था रविंद्रनाट तैगोर रविंद्रनाट तैगोर ने किस भाषा में लिखी है गीतान जली बांगला में लिखी हुई गीतान जली पर नोबल पुरुषकार मिला है उनको अ दूसरे थे जगदी शंडरबसु अर दूसरे थे जगदीश शंडरबसु की पूरी की पूरी सीसिस बांगला भाशाना है इस नोबल पुरुषकार वाले लोग प्यदा हुए अब तो तुम्हारा राज यह चलता है तो लाइन लग जानी चाहिए थी पता चला कि आजादी के बाद एक भी नहीं है अकाल ही अकाल है इस देश में नोबल लॉरियट का और जबकि हम से छोटे छोटे देश है स्वीडन है, डेनमार्क है, नॉर्वे है स्वीडन, डेनमार्क, नॉर्वे को मैं कहूं तो सिटी कंट्रीज है हमारे एक एक शहर की जितनी आवादी है उनके उनका कुल आवादी है पूरे देश की तो दुनिया वर में जो पिद्दी पिद्दी से देश है उनके हाँ, हर साल नोबल पुरुषकार हर साल नोबल लॉरियट पैदा होते है हमारा 96 करोड का देश हम एक Novel Laureate पैदा नहीं कर पाते कारण क्या है चिंतन हमारा मात्र भाषा में नहीं और चिंतन अगर मात्र भाषा में नहीं कर सकते तो कभी भी विकास होता नहीं देमाग का ये बहुत बड़ी गलत सहमी है हमको कि अंग्रेजी में पढ़के हमारा बच्चा ज़्यादा इंटेलिजेंट बनेगा ये मैं उनकी बात कह रहा हूँ मेरी बात नहीं कह रहा हूँ जो फ्रेंट साइंटिस जिनके साथ मैंने काम किया उन्होंने कहा कि अगर कोई बच्चा अपनी मात्र भाषा में कोई चीज याद करे और वही बच्चा दूसरे देश की भाषा में वही चीज याद करे तो मात्र भाषा में जितनी जल्दी याद करेगा उस से छे गुना ज़्यादा समय उसको अंग्रेजी में याद करने में लगेगा और ना सिर्फ छे गुना समय लगेगा बल्कि वो विदेशी भाषा में याद नहीं करेगा रटेगा शब्द रटेगा और रटे हुए शब्दों को जाके इमतहान में लिख के चला आएगा दूसरे दून उसको याद नहीं रहेगा कि कल मैंने क्या लिखा है कौपी में किसी भी बच्चे से पूछ लीज़े एर्ट क्लास में तुमने क्या-क्या रटा है उसको याद नहीं नाइंत में परसा और एर्ट क्लास की एक साल की बारत को छोल दीजिए तीन महीने बाद अगर पूछ लीजे कि तीन महीने पहले तुमने क्या रटा है उसको यादी नहीं रहता, संबब नहीं है मात्र भाशा में तयार की हुई चीज आप जल्दी याद कर सकते हैं आपका छे गुना कम समय लगेगा विदेशी भाशा में अंग्रेजी में तयार की हुई चीज में आपको छे दिन जादा लगते हैं तभी मुझे समझ में आ गया कि इस देश में MBBS करते करते साड़े पांच साल क्यों लगते चार्टेड एकाउंट एंसी की पढ़ाई करते करते छे साथ साल क्यों लगते और MBBS के बाद MD कर लीजिए तब तो दस साल गए ये पका मान लीजिए सच्चाई क्या है MBBS का टोटल सिलेवस मात्र पौने दो साल का है सिर्फ पौने दो साल में कोई भी MBBS की पढ़ाई कर सकता जो उसका कंटेंट है लेकिन उसमें समय बहुत लगता है क्योंकि अंग्रेजी इसी तरह इंजीनिरिंग की पढ़ाई का जितना सिलेवस इस सेश में पढ़ाया जाता है मैं तो IIT में रह चुका हूँ इसलिए मैं कह रहा हूँ कि जितना सिलेवस हमको पढ़ाया जाता अगर वो मुझे मेरी मात्र पौने पढ़ाया जाता तो मैं साड़े तीन साल में M.TEC करके बाहर निकल आता लेकिन वही M.TEC करने के लिए मुझे करीब करीब साड़े साथ आठ साल लग जै तो मेरे जीवन का जो सबसे महत्रपून समय है जो गोल्डन पीरियड है वो एक विदेशी भाशा के कारण बरबाद हो रहा तो मैं कभी कभी पूछता हूँ उन मम्मी पापाओं से कि आपको ये अधिकार किसने दिया कि अपने बच्चे के करोडों करोडों घंटे आप बरबाद करें किसने आपको ये अधिकार दिया और किसने आपको ये अधिकार दिया कि आपके बच्चे आपके रहते हुए अपने आपको लाबारिस कहलाने वाले स्कूलों में जाकर पढ़ें कॉन्वेंट स्कूलों और ये आप अपने बच्चों पर सबसे बड़ा अत्याचार कर रहे हैं जब आप उनको अंग्रेजी में पढ़ा रहे हैं उस बच्चे के दिल का दर्द आप नहीं जानते मैं जानता हूँ क्योंकि मैं पढ़के आया और वो बच्चे के दिल का दर्द क्या है वो मैं आप से शेयर कर रहा हूँ मेरी माँ पूरे समय ये जानती नहीं थी कि मेरा बेटा क्या पढ़ रहा मुझे नहीं माँ मेरी माँ नहीं जानती कि इसमें क्या पढ़ा है तो उसके लिए उसको क्यूटर रखना पढ़ता माँ से बड़ा दुनिया में कोई दूसरा क्यूटर होता नहीं modern science भी अब इस बात को स्वीकार करता कि माँ से बड़ा सिक्षक बच्चे के लिए कोई दूसरा होता नहीं लेकिन पूरे समय मेरी माँ को मालुम नहीं कि मेरा बच्चा क्या पढ़ा क्यों क्यों कि माँ की जो इसमरतिया है माँ के जो ग्यान है मा के मन में जो संसकार हैं उसका इस अंग्रेजी सिक्षा से कुछ लेना देना और हमने कैसे अपनी माताओं को बेवकुफ गोशिद कर दिया इस देश की लाखों लाखों करोडों करोडों माताओं दुनिया की सबसे इंटेलिजेंट लोग है जब वो तुल्सी के पौधे में पानी देती हैं लेकिन हमारे देश ने उनको रिजेक्ट कर दिया क्यों क्योंकि उनके पास पीएचडी नहीं है उनके पास एमटेक की डिगरी नहीं है लेकिन उनको मालूम है कि तुल्सी के पौधे में पानी लगाया जाता है क्यों लगाया जाता तुल्सी के पौधे में पानी क्योंकि तुल्सी का पौधा ऑक्सिजन देता दुनिया में ये अधुत किसम की फैक्टरी है ऑक्सिजन पैदा करने वाली आप इसको पानी दीजिए तुल्सी का पानी को और हाइड्रोजन को अलग अउक्सिजन और हाइड रोज तुल्सी के पौदे को पानी देती है कितनी बड़ी साइंटिफिक काम कर रही है वो लेकिन हमने तो कहा है वो तो देरकार है पढ़ी लिती है क्योंकि उसको पीएच्डी नहीं मिल और साक्षरता किसको करनी है मेरी मां को कहने आएंगे कि तुम साक्षर हो जाओ क्योंक से बेवकूफ जो डिगरी लेके निकलते उनको मालूम नहीं कि तुल्सी के पौधे में पानी दिया जाता है हमको नहीं पढ़ाया कि तुल्सी के पौधे में पानी दिया जाता है कितना बड़ा वैज्ञानिक कर्म वो कर रही है लेकिन हम कह रहे हैं वो तो पढ़ी लिखी नहीं क्योंकि साक्षर नहीं है तो हम किसको साक्षर बनाने जा रहे हैं उन लोगों को साक्षर बनाने जा रहे हैं जो हमसे ज़्यादा सिक्षत हैं कि हम जो कुछ नहीं जानते हैं वो मान के वेड़े हैं कि सारी साक्षरता हमारे पास है क्योंकि हम जानते हैं A for Apple, B for Boy, C for Cat वो मेरी मान नहीं जानती उसको कहना होगा तो वो कुछ और तरीके से कहेगी वो A for Arihant कह देगी लेकिन उसको यह निमालू A for Apple होता तो हमने कह दिया कि वो तो बेकार है वो तो पढ़ी लिकी नहीं है उसको कुछ आता नहीं है उसको साक्षर बनाना है और सच्छा यह है कि साक्षरता हमको उससे सीखनी चाहिए तुलसी के फौधे में पानी क्यों दिया जाता है यह दुनिया का सबसे बड़ा वैध्यानिक कर्म करने वाले लोग हिंडुस्तान के गाउं-गाउं में रहते हैं लेकिन हम मैंसे कोई भी आदमी वो काम कर नहीं सकता जो गाउं का किसान करता एक बार मोगा तो एक इसान को मैंने देखा बैल को खोलते हुए और हल में जोगते हुए तो मैंने थोड़ी देर दो मिनट अपने फुर्वान लगाना यह इस्किल उसके पास है और जिस आद्मी के पास इतना बड़ा इस्किल है उसको हमने कहाँ यह अनी स्किल्ड लेबर है यह यह तो अंग्रेजों की दी हुई परिभाशां है और यह सारी परिभाशाएं निकली कहां से है इसी अंग्रेजी के तो लेकिन जो जो कितनी फास अंग्रेजी वोले वो उतना इंट लिजänner है यह हमने मानने साँ बनाने जबर ज़ास्ती गुजराती बोल सकते हैं अच्छी मराठी बोल सकते हैं इंप्रेशन जमाने के लिए धाद हर अंग्रेजी में बोलते चले जाए ताकि सामने वाले पर रॉप पड़े किस पर रॉप डाल रहे हो भाई तुम तो खुद अपने मन में इतने हीन हो गए हो कि अपनी मात्र भाशा में बात नहीं करते हैं और जो समाज अपनी मात्र जापानी बात है और जापान में कॉन्वेंट स्कूल खोल दिये थे अंग्रेजों उन कॉन्वेंट स्कूलों में पढ़ाने के लिए कुछ पाच एक लाख जैस्विक्स लोगों की फौज खड़ी की गई ती जापानी जापान जब आजाद हो गया बिटेन की गुलामी से तो जैपैनीज लोगों ने सबसे पहला काम जानते हैं क्या किया था अंग्रेजी स्कूलों का नाश कर दिया और उस दिन के बाद से जैपैनीज लोगों ने संकल्प लिया था कि कोई बच्चा अंग्रेजी में नहीं पढ़ेगा सब बच्चे जैपैनीज में पढ़ते हैं और आज दुनिया में जापान की एकोनमी, अमरीका की एकोनमी से टक कर ले रही है चाइना एक दूसरा देश है, कोई भी बच्चा वहां अंग्रेजी में नहीं पढ़ता और चाइना की एकोनमी दुनिया में इस तमें second largest एकोनमी मानी जाती है सबसे ज़्यादा वाइबरेंट एकॉनमी है चाइना की ऐसे ही दुनिया में फ्रांस है कोई अंग्रेजी में नहीं पढ़ता लेकिन फ्रांस यॉरप में इस समय काफी आगे है हमारे मन में ये गलत फैमी है कि अंग्रेजी में पढ़ेंगे तब ही आगे बढ़ेंगे इस गलत फैमी में से बाहर निकलाईए ये अंग्रेजों की दी हुई गुलामी की व्यवस्था है जो आज भी हम इस देश में चला रहे हैं और इसलिए मैं ये कहता हूँ कि ये जो अंग्रेजीत का सिस्टम ये अंग्रेजों का दिया हुआ जो सिस्टम है ये गुलामी के समय से चल रहा है और आज़ादी के 50 साल भले ही आ गए है लेकिन व्यवस्था वो ही चल रही है अंग्रेजों का बनाय हुआ IPC चल रहा है अंग्रेजों का बनाय हुआ C-R-P-C चल रहा है अंग्रेजों का बनाय हुआ C-P-C चल रहा है कभी-कभी एक मजाग में मेरे कुछ दोस्त मुझको कहते है कि राजी अगर अंग्रेज नहीं आते तो इस देश में नियाय नहीं मिलता कभी अंग्रेज आये तो नियाय मिला इस देश को तो मैं उनको एक कहानी सुनाता हूँ कि अंग्रेजों के पहले कहता नियाय था और अंग्रेजों के बाद कहता नियाय है हमारे देश में एक राजा था उसका नाम था चंदरगुप्त विक्रमा देते उसके राज में दो महिलाओं में जगड़ा हो गया क्या जगड़ा हुआ एक बच्चा था उसको क्लेम करने वाली दो माताएं थी एक माता कहती थी कि ये मेरा है दूसरी कहती थी ये मेरा है अब उस जगड़े को लेकर उस केस को लेकर दोनों माताएं गई कोर्ट में राजा की जुडिशल काउंसिल बैठी मुकदमा पेश किया गया एक महिला खड़ी हुई उसने सिद्ध किया कि ये मेरा बच्चा दूसरी भी खड़ी हो गई उसने भी सिद्ध कर दिया कि ये मेरा बच्चा राजा ने कहा कि तलवार ले आओ आदा आदा काट दो आदा एक को दे दो आदा दूसरे को दे दो जैसे ही राजा ने तलवार मगाई और बच्चे को काटने की बात कही वैसे ही असली माँ खड़ी हो गई और कहने हैं कि नहीं नहीं बच्चे को काटो मत भले ही इसको दूसरी माँ को दे दो क्योंकि कोई भी असली माँ होगी अपनी आँखों के सामने कैसे अपने बच्चे को कटता हुआ राजा को पता चल गया कि यही असली मा है तो राजा ने उस बच्चे को उसकी असली मा को दे दिया धाई मिनट के अंदर पूरे केस का फैसला हो गया यही केस लेकर आप सुप्रीम कोर्ट में चले जाएए कम से कम 20 साल लग जाएंगे आपको पता नहीं चलने वाला कि कौन असली मा है और कौन नकली मा है 20 साल से पहले इस केस का फैसला होने है अंग्रेजों के पहले ऐसा नियाय था कि धाई मिनट में केस का फैसला होता था अंग्रेजों के जमाने से ऐसा नियाय आया है कि 20 साल लग जाते हैं दोनों माताएं मर जाएंगी बच्चा भी मर जाएगा पता नहीं मलने वाला कि कौन जीता कौन हारा करोडों करोडों के स्पेंडिंग पड़े रहते हैं नियाय नहीं होता यह अंग्रेजों की विवस्था हमारी विवस्था में धाई मिनट में ने आया होता था तो यह मन से चीज़ों को निकालिए बहुत बार हमारे मन में ऐसी चीज़ बैठी रहती हैं कि अंग्रेज नहीं आते हैं, इस चंडिया कमपनी नहीं आती, तो इस देश का भला नहीं होता वगैरा वगैरा ये सारी बाते हैं, मुझे लगता है कि गुलामी के दौर की बातों से, अगर आप बाहर निकल आएं, मानसिक रूप से शारीरिक रूप से तो बाद में निकलेंगे पहले मन से बाहर निकलते तो इस देश का फिर से वो पीरियड वापस आ सकता है जो सोने की चुड़िया वाला पीरियड था हम शारीरिक से गुलाम नहीं हैं हम मानसिक रूप से गुलाम हमको हमेशा बृटेन की यौरप की अमरीका की तरफ देखने की आदत पड़ गई वो क्या करते हैं हम उसी को फॉलो करते हैं हमको हमारे तरफ देखने की आदत नहीं है तो मैं आपको यही कोशिश कर रहा हूँ इतने लंबे व्याक्षान के बाद कि इस मानसिक गुलामी में से बाहर निकलने यह मानसिक गुलामी बहुत खतर ला है और इस मानसिक गुलामी में से बाहर निकलने के तरीके क्या है पहला तरीका यह है कि इस देश की जो परंपराएं है इस देश का जो इतिहास है इस देश की जो सब्धता है उसकी ठीक से जानकारी लेने की कोशिश करें हमको हमारी परंपराओं के बारे में कुछ नहीं मालूम है कोई कह देता है तो हम मान लेते हैं कि हाँ ऐसा ही इस देश में चलता जब तक हमको हमारे देश की परंपराओं की गहरी जानकारी नहीं होगी तो संस्कृती की जानकारी आपको हो नहीं सकते और उन परंपराओं और संस्कृती की जानकारियों को अगर आप हासिल कर लें तो आप मानसिक गुलामी में से बाहर आ जाएंगे और अगर हम मानसिक गुलामी में से बाहर आ गए तो इस देश को हम बहुत आगे ले जा सकेंगे क्योंकि जो माने से गुलाम होता है वो कभी विकास नहीं कर पाता गुलाम बन के रहता है मजदूर बन के रहता है दार्फ बन के रहता है मालिक नहीं बनता कभी नहीं हमारी भी हैसियत यही है कि पहले अंग्रेजों के मारी गुलाम थे अब अमरीका के गुलाम पहले यॉरप के गुलाम थे अब अमरीका के गुलाम गुलामी की परंपरा वो जा नहीं रही है इस गुलामी में से बाहर निकलने के लिए सिद्धान्त क्या है भारतिय सांखिफ जो दर्शन है न उसमें ए साफ़ा हुआ इस देश में जब से गुलाम हुए हमने ने आ कहना छोड़ दिया हाँ जी यहाँ जी करते रहें गुलाम आदमी की निशानी पता है क्या होग दी वो कहता है यह सर को के सार गेट नियुक्तफर कभी और यसर फाइंसरों के साराइट सर कहने वाली प्रजा ही गुलाम होती है जो प्रजा ना नहीं कहती गलत को गलत नहीं कहती वो प्रजा गुलाम होती है तो जो गलत है उसको गलत कहने की हिम्मत पैदा करें और अगर ये गलत है तो उस गलत के साथ अपना रिश्टा तोड़न का काम करें गलत को प्रोथ साहन मत दीजिए आपको अगर ये समझ में आता है कि अंग्रेजी स्कूल कॉन्वेंट इस्कूल बहुत गलत हैं उनसे कोई भला नहीं हो रहा तो इनसे रिष्टा तोड़ो अपने बच्चों को इन अंग्रेजी स्कूलों में भेजना बंद करें तो आपको लगेगा फिर क्या होगा हो सकता है दो साल के बार पांच साल के बार गुजराती स्कूल बह आपका डोनेशन अगर मराठी स्कूलों में जाना शुरू हो जा तो मराठी स्कूल भी उतने ही अच्छे हो जाएंगे जैसे अंग्रेजी स्कूल तो ये तो आपके दान का प्रवा है जो वहार चला जाता है इसलिए ये सूख गए हैं वो हरे भरे हैं वहां से आपका दान इनमें आने लगे तो यह हरे बरे हो जाएंगे वो सूख जाए तो आपके बच्चे अगर इधर आ जाएं पढ़ने के लिए गुजराती में, मराठी में, बंगला में, तेलगु में, समिल में, कन्नड में, हिंदी में इन सारी भाशाओं में अगर हम हमारे बच्चों को पढ़ाना शुरू करें तो इस अंग्रेज यत से हमारा रिष्टा तूटेगा और इस मानसिक गुलामी से रिष्टा तूटेगा और मुझे से आप पूछें कि जापान ने इतनी तरक्की क्यों कर ली है तो मैं एक ही जवाब दूँगा कि जापान के लोगों में अपनी मात्र भाशा से जितना प्यार है उतना ही अपने देश से प्यार है जिस देश के लोग अपनी मात्र भाशा से प्यार नहीं करते वो कभी देश से प्यार करते नहीं है धूटा दिखावा करते जो अपनी मात्र भाषा को नहीं मानता वो देश को कैसे मानेगा इसलिए जापान के बच्चों में बच्पन से कूट कूट कर नैशनेलिटी की भावना भरी जाती है हम इंदुस्तान के प्रधान मंत्री है जो अंग्रेज़ी में बात करते हैं उनके साथ तो कभी भी ये बात सच नहीं है कि हमारा बच्च अंग्रेजी में नहीं पढ़ेगा तो उपीछे रह जाएगा सच्चा ही इसके उल्टी है कि जब आपका बच्चा मात्र भाषा में पढ़ेगा तब ही वो होश्यार बनेगा और तब ही उसका development होगा उसका कारण क्या है? उसका सीधा सा कारण है अगर आपका बच्चा मात्र भाशा में कोई चीज याद करे तो जितनी जल्दी याद करेगा उससे 6 गुना जादा समय उसको लगता है अगर कोई सवाल आपका बच्चा आदा गंटे में याद कर सकता है गुजराती में तो वही सवाल याद करने के लिए उसको कम से कम 3 गंटा लगेगा तो क्या हो रहा है? इस देश का हर वो विद्यार थी जो अगरेजी मात्यम से पढ़ रहा है वो विद्यार थी अपने जीवन में 6 गुना जादा समय बरबाद कर रहा है और इस हिसाब से अगर हम माने इस देश में विद्यार थीयों की कुल संक्या अगर 10 करोर की है तो हिंदुस्तान के विद्यार थीयों का 6 करोर गंटे का समय हम बरबाद कर रहे हैं सिर्फ इसलिए कि उनको अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाया जा और कई लोग मुझको कहते हैं कि राजी बाई अंग्रेजी बहुत बड़ी अच्छी भाषा है अंग्रेजी बहुत सम्रद्ध भाषा है और उनको मैं ये तर्क देता हूँ कि किसी भी भाषा की सम्रद्धी इस बात से तै होती है कि उसमें कितने शब्द है और अंग्रेजी भाषा में कुल मिलाकर मात्र बारे हजार शब्द है और मात्र बारे हजार शब्दों वाली भाषा है अंग्रेजी गुजराती भाषा में कुल मिलाकर इस समय 40,000 शब्द है तो समरत भाषा गुजराती है या अंग्रेजी मराठी भाषा में इस समय 40,000 से जादा शब्द है और हिंदी की बात मैं करना शुरू करूँ तो हिंदी में लगबख 70-80,000 शब्द है तो समरद भाषा अंग्रेजी नहीं है समरद भाषा गुजराती है, मराठी है, हिंदी है, तेलगु है, तमिल है, कन्नण है, मल्यालम है ये सारी भाषां समरद है और एक जानकरी और दे दूँ अंग्रेजी दुनिया की सबसे रद्दी भाषा है क्यों? क्योंकि इस भाषा के नियम कभी भी एक जैसे नहीं होते दुनिया में सबसे अच्छी भाषा वो मानी जाती है जिसके नियम हमेशा से एक जैसे हो जैसे संस्कृत, संस्कृत भाषा के जो नियम आज से हजार साल पहले थे, वही नियम आज भी है लेकिन ये बास आप अंग्रेजी के बारे में नहीं कह सकते अंग्रेजी में आज से मात्र 200 साल पहले दिस लिखा जाता था टी आई एस और आज लिखा जाता टी एच आई एस मात्र 200 साल पहले दिस लिखते थे टी आई एस करके और आज लिखते हैं टी एच आईएस ये क्या चक्कर है अंग्रेजी में मात्र डेर सो साल पहले जिन शब्दों की स्पैलिंग अलग होती थी उन शब्दों की स्पैलिंग बदल गई है बहुत बड़े पैमाने पर बदल गई और अंग्रेजी भाषा एक ऐसी भाषा है जिसमें पता ही नहीं चलता प्रोननसियेशन कभी एक जैसा होता नहीं एकसेंट कभी एक जैसा होता नहीं आस्ट्रेलिया में आप जाईए कोई भाई आप से कहेगा अगर उसको कहना है टुडे तो ब्रिटेन में जाईए तो टुडे कहेगा आस्ट्रेलिया चले जाईए तो कहेगा टुडाए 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 तो कभी-कभी मुझे आश्चर होता था कि टुडाए माने क्या होता है टी-ो-टू और डी-ाई-ई माने मरने के लिए और जबकि कि वो कह रहा है आज माने टुडे समझ में नहीं आता स्कॉटलेंड में चले जाईए एक प्रोननसियशन मिलेगा आयरलेंड में चले जाईए दूसरा मिल जाएगा इंगलेंड में आ जाईए तीसरा मिल जाएगा आस्ट्रेलिया चले जाईए चोथा मिल जाएगा, अमरीका पहुंच जाएए, पाजवा मिल जाएगा, अमरीका और बिटेन में यही जगड़ा होता है, एक की अंग्रेजी में Z का जाधा प्रयोग करते हैं, दूसरे में S का जाधा प्रयोग करते हैं, कोई नियमी नहीं बना पाए आज तक वो इस बात के इस हिसाब से तो अंग्रेजी दुनिया की सबसे रद्धी भाशा, और फिर एक जानकारी और दे दू, बहुत लोग यह तरक देते हैं, कि अंग्रेजी इंटरनेशनल लेंग्वेज है, और मैं आपको बता रहा हूँ कि सारी दुनिया में मात्र बारे देश हैं, जहां की मा मात्र बाशा अंग्रेजी है, बाकी 188 देशों की मात्र बाशा अंग्रेजी नहीं है, बाकी 188 देश जो हैं, उनकी मात्र बाशाएं अंग्रेजी से अलग हैं, तो दुनिया में अगर 200 देश हैं, और उन 200 देशों में मात्र बारे देशों में अंग्रेजी मात्र बाशा है तो ये अंग्रेजी अंटरनेशनल लेंग्वेज कैसे हो गई ये तो माईनॉरिटी की लेंग्वेज है और जन्संक्या के हिसाब से देखना शुरू कर दीजिए तो अंग्रेजी बोलने वालों की जन्संक्या दुनिया में मुश्किल से कुल जन संक्या का दो तीन प्रतिशत है बस मुश्किल से दो तीन प्रतिशत पूरी दुनिया की अगर कुल जन संक्या हम माने छे अरब की, छे सो करोड की तो उसके में मुश्किल से तीन प्रतिशत लोग हैं अंग्रेजी बोलते हैं या समझते हैं बाकि सारे के सारे लोग नौन अंग्रेजी वाले लोग हैं तो कैसे मैं मालूं कि ये इंटरनेशनल लेंगवेज है उस हिसाब से अगर मानी जाए तो दुनिया में इंटरनेशनल लेंगवेज तो चाइनीज हो सकती है क्योंकि सबसे ज जादा लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा है और अंग्रेजी सबसे रद्धी भाषा जानते हैं क्यों है क्योंकि अंग्रेजी में चाचा अंकल है ताउ भी अंकल है मामा भी अंकल है तो मौसा भी अंकल है फूफा भी अंकल है तो फूफा जैसा भी कोई अंकल है चाची आंटी है ताई भी आंटी है मामी भी आंटी है मौसी भी आंटी है अब जरह बताईए कि मामी और मौसी में कितना फरक है जरह बताईए तो सही कि क्या मामी और मौसी दोनों बराबर हो सकती है या मामा और ताउ दोनों एक हो सकते हैं क्या या काका और मामा दोनों एक हो सकते हैं क्या उनके यहां तो सब आंटी हैं या अंकल है जानते हैं चक्कर क्या चक्कर यह है कि उनके पास अपने रिष्टों को डिफाइन करने के लिए शब्द नहीं है और जिस भाशा में अपने रिष्टों को डिफाइन करने के शब्द नहीं हो वो सबसे रगदी भाशा है ये खाम खां की गलत फहमी हमारे मन में आ गई है कि अंग्रेजी बड़ी उची भाशा है ये तो चुकि अंग्रेज आ गए और हम उनके गलती से गुलाम हो गए इसलिए अंग्रेजी आ गई इस देश में अगर अंग्रेज नहीं आए होते तो सायद शंस्क्रत इस देश की राश्ट भाशा होती और आज आपको एक जानकारी और दे दूँ दुनिया में कंप्यूटर के लिए सबसे ज़्यादा वैग्यानिक बाशा अगर कोई है तो वो संस्क्रत है और ये सारे वैग्यानिक कह रहा है कंप्यूटर चलाने के लिए जो बेस्ट अल्गॉर्दिम तयार किया गया है वो संस्क्रत की मदब से तयार हुआ दुनिया में अमरीका में जो सुपर कंप्यूटर चल रहे है उन सुपर कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग अब संस्क्रत में तयार करने की कोशिश चल रहे है शायद आप नहीं जानते आप से ज़्यादा संस्क्रत पर रिसर्च इस समय जर्मनी में चल रही है काहे को चल रही है क्यों पागल नहीं है वो लोग वो जानते हैं कि इस भाशा में कितना खजाना छुपा हुआ वो जानते हैं कि इस भाशा में हिंदुस्तान में लाखों लाखों दस्तावेज अभी भी रखे हुए हैं संस्कृत में जिन में बेश कीमती खजाने चुपे हुए और आपको आपकी भाशा से काट कर एक विदेशी भाशा में डाल दिया गया है और ये विदेशी भाशा में बहुत गहरा असर दिमाग पर पड़ता है मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ कोई भी बड़े से बड़ा तीस मारखा अंग्रे जी बोलता है तो जानते हैं क्या करता है पहले मात्र भाशा में सोचता है फिर उसको ट्रांसलेट करता है माने दोगुनी मेहनत करता है तब अंग्रे जी बोलता है और आपको एक जानकारी और दे दूँ आप अपने जीवन के अत्यन्त निजी खणों में मात्र मात्र भाषा इस्तेमाल करते हैं कभी दूसरी भाषा निकलती नहीं मूसे जब बीमार होते हैं, कश्ट होता है तो मा निकलता है मूँ से मम्मी नहीं निकलता, मदर नहीं निकलता, मौम नहीं निकलता क्यों? और जब आप बहुत ज़्यादा गुस्सा होते हैं तो भी गाली मूँ में मात्र भाशा में ही निकलती है अंग्रेजी में नहीं निकलती तो आप अपने जीवन के जितने व्यस्ततम निजी छण होते हैं अपनी मात्र भाषा में ही बात कर सकते हैं और तब इस बच्चे को जिसको आपने अंग्रेजी में डाल दिया है उसके ऊपर कितना बोझा पड़ता है इसका आपको अंदाजा नहीं है आप अपने घर में मात्र बाशा में बातें करते हैं कच्छी में बातें करते हैं गुजराती में बातें करते हैं बच्चा उसी को सुनते सुनते सीखता है बच्चा सीखता कैसे है बच्चा सीखता है नकल करके तो जिस तरह से आप pronunciate करते हैं वैसे ही बच्चा pronunciate करने की कोशिश करता और उससे उसकी भाशा का विकास होता तो स्वाभवे ग्रूप से जो वो सीख कर आया है उसके ठीक उल्टी भाशा में आप उसको पढ़ने के लिए मजबूर करते है तो नतीजा क्या निकलता है नतीजा निकलता है कि वो बच्चा फिर पढ़ता नहीं है रटता है चीजों को और अगर मैं गुजराती में कहूं तो पोपट हो जाता तो जो पोपट हो जाता है बच्चा उसकी एक खासियत होती है किसी भी बच्चे को आप पढ़ाईए मान लीजे आपका बच्चा कक्षा आठ में पढ़ता है और उसका इमतहान हुआ है तो इमतहान के लिए वो रटेगा और रटने के बाद इमतहान में लिख कर आएगा दो दिन बाद आप उससे पूछ लीजिए उस को कुछ भी आद नहीं है कि उसने क्या लिखआ दो दिन बाद वो भूल जाएगा उसने क्या लिखआ एक साल की तो बादी छोड़ दीजी मुझे खुद ही आप नहीं है अंग्रेजी में जितनी चीज़े मैंने रटी है वो मुझे खुद ियाद नहीं आज मुझे खुदियाद में और इस अंग्रेजियत की सिक्षा विवस्था कैसा सत्या नाश करती है वो मैं मेरा एक उधारण आपको देना चाहता हूँ मैं कक्षा 9 में जब पढ़ता था तो मुझे को मार मार के एक फॉर्मूला सिखाया गया mathematics का एक्स प्लस वाई का होल स्क्वार इस इकोल टू एक्स स्क्वार प्लस टू एक्स वाई प्लस वाई स्क्वार फिर इसी को सिखाया गया एक्स माइनस वाई होल स्क्वार इस इकोल टू एक्स स्क्वार माइनस टू एक्स वाई प्लस वाई स्क्वार अक्सर क्या होता था? मैं भूल जाता था क्या भूल जाता था? X प्लस Y में प्लस होगा X माइनस Y में प्लस होगा इसी मैं अक्सर भूल जाता था तो अक्सर क्या होता था? कि X प्लस Y में माइनस 2XY लिखता था? या X माइनस Y में प्लस 2XY लिखता था? अक्सर गड़ित में मेरे नमबर कट जाते थे तो मेरी पिटाई होती थी और उस पिटाई के डर की वज़े से मैंने एक बार तीन महीने सारी पढ़ाई बंद करके ये दोनों फॉर्मूले रटना शुरू किया और तीन महीने रटता रहा रटता रहा रटता रहा दसीयों किलों कॉपी मैंने भर दी होगी इन दो फॉर्मूलों को रटने के लिए लेकिन आज मैं कह रहा हूँ कि इन दोनों फॉर्मूलों का मेरे जीवन में कोई इस्तेमाल नहीं हुआ मैं इन दोनों फॉर्मूलों को तयार करने में मैंने मेरे जीवन का तीन महीना लगा दिया पिटाई खाई डाट खाई अत्यापक से बेज़दी सहन की कि तुम नालाएको तुम को ये दो फॉर्मूले भी याद नहीं होते तो इतनी पिटाई हुई इतनी बेज़दी हुई क्लास में चुकि ये दो फॉर्मूले याद नहीं होते थे और इतना समय बरबाद करके मैंने जो दो फॉर्मूले याद किये उनका मैं करूं क्या अपने जीवन में और ऐसा एक नहीं है मैं आपको सैक्णों हजारों उधारन दे सकता हूँ कि जो कुछ आपके बच्चे याद कर रहे हैं जो कुछ आपके बच्चे पढ़ रहे हैं उसमें से मुश्किल से 5 प्रतिशत उनके जीवन में काम आने वाला है 95 परसेंट तो बेकारी जाने वाला है और लाद लाद के बोजह हमारे बच्चों पर जानते हैं क्या बना रहे हैं हमारे बच्चों को गधा बना रहे हैं गधा क्या होता है बोजह लादते जाईए लादते जाईए लादते जाईए ऐसे ही हम हमारे बच्चों पर सिलेबस का बोज़ा लादते ही जा रहे हैं माने हम हमारे बच्चों को गदा बना रहा है इतना होमवर्क ट्यूशन पढ़ाने आएं वो भी होमवर्क देता है स्कूल में पढ़ने जाएं वहां भी होमवर्क मिलता है और मैं आपको कह रहा हूँ कि जो हमवर्क इनके टीचर्स देते हैं बच्चों के उनसे पलट कर पूछ लीज़े उनको नहीं आता वो हमवर्क कैसे होने वाला मेरे एक बड़े परिशित दोस्त हैं हरीश भाई उनका छोटा सा बच्चा कॉंट्वेंट स्कूल में पढ़ता है अभी एक दिन में उनके घर गया तो रो रहे थे बड़े उदार से कहने लगे इसकी टीचर ने हमवर्क दे दिया क्या हमवर्क दे दिया है साइकल के पूरे 80 पंजर के नाम लिखके लिया हो और उनका नाम लिखते हुए एक एक वाकी इस्तेमाल कर लाओ तो मैंने उस बच्चे सो कहा कि अपनी टीचर को जाके कहना कि तुम एक एक वाकी बना कर दे दो तब मैं देखता हूँ कि यह वो कितनी पड़ी लिखी है यो हमवर्क दियाबक नहीं कर सकते हैं वो बच्चों पर लाद दे दे और बाद में क्या होता है उसकी खुननस निकालने के लिए बच्चों को मारते हैं पीडते हैं उनको डाटते हैं उनकी बेज़र्की करते और बच्चों का दिमाग पुन्ठित कर दे यह जो सिक्षा व्यवस्था है ये बच्चों को गधा बनाने वाली व्यवस्था और मैकॉले ने इसलिए इस देश में ये व्यवस्था चालू की थी ताकि इस देश के बच्चे गधे बनें इंटेलीजेंट नहीं बनें और ये इसी सिख्षा व्यवस्था का परिणाम है जो इस देश में दिखाई देता जब हम गुलाम थे तब इस देश में दो नोबल लॉरियट पैदा हुए थे अब आज़ादी आ गई है तो एक का भी पता नहीं है इस देश में और हमसे पित्वी पित्वी से देश हैं दुनिया में जहां हर साल कोई नोबल लॉरियट पैदा हो जाता ये नोबल लॉरियट जानते हैं कौन होता जो बच्चा मौलिक काम करता है कुछ नया काम करता है वो Nobel Prize पाता है, Nobel Prize पाने के लिए PhD करना जरूरी नहीं है, B-Tech, M-Tech करना जरूरी नहीं है, Newton कक्षा 9 में fail हो गया था, उस Newton को हम सब याद करते हैं, Einstein कक्षा 10 के आगे पढ़ नहीं पाया कभी, उस Einstein को हम याद करते हैं, Max Planck ने इतनी बड़ी theory दी सारी दुनिया में, E is equal to H new, व मैक्स प्लेंग कभी स्कूल गया नहीं, उसने स्कूल का मूनी देख, Shakespeare कभी किसी विद्ध्याले में से PhD करके नहीं आया, और हमारे देश में देखिए, तुलसी रास ने कौन से विश्विद्ध्याले में से PhD लीती जरा बताईए, और उनकी लिखी हुई राम चरित्मानस ह गाउं गाउं में गाई जाती, महर्शी वेद्व्यास ने कौन से उनिवर्सिटी से डिग्री लीती, जो उनकी महावारत सारे देश में गाई जाती, और उस पर रिसर्च की जाती, डिग्री लेने से कभी इंटेलिजेंट होने का कोई वास्ता ने, बलकि इस देश में तो बोजे के नीचे दबे रहते हैं उनका mental development नहीं हो पाता और तब मैं आपसे कुछ कहने आया समय हो गया है मुझे गाड़ी पकड़नी रात को मुझे सूरत जाना इसलिए ये व्याख्यान मुझे यहीं खतम करना पड़ेगा लेकिन conclude करते हुए दो तीन बातें कहना चाहता हूँ कि इस देश में जो गुलामी का माहौल अंग्रेजों के जमाने में था वही गुलामी आज भी चल रही है जो सिख्या व्यवस्था अंग्रेजों के जमाने में थी वही आज भी चल रही है जो नियाय की व्यवस्ता अंग्रेजों के जमाने में थी वही आज भी चल रही है जिस तरह के कानून अंग्रेजों के जमाने में थे वही कानून आज भी चल रहे है और जिस तरह की अर्थव्यवस्था अंग्रेजों के जमाने में थी वही अर्थव्यवस्था आज भी चल रही है तब आप पूछेंगे कि क्या करें रास्ता क्या है इस में से रास्ता दो ही है पहला रास्ता ये है कि जिस दिन आप जग जाएं उसी दिन सवेरा मान लीजे अब तक आप सो रहे थे ठीक है मालूम नहीं था जानकारी नहीं थी लेकिन अगर आज आप जग गए हैं तो मान लीजे आज ही सवेरा है तो उस सवेरे की शुरुवात कैसे करें अपने अपने बच्चों को कॉन्वेंट स्कूल में से बाहर निकाल लीजे उनको गुजराती माध्यम के स्कूल में भेजी और गल्टी से भी कभी किसी को ये सलाह मत दीजिये कि अपने बच्चों को अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाओ क्योंकि इस अंग्रेजियत की विवस्था को अगर बदलना है तो आपके बच्चों को अपनी मात्र भाषा में पढ़ना ही पढ़ेगा नहीं तो वो अंग्रेजियत में ही फस्ते चले जाएंगे